आज हम जनरे डायोड के करेक्टरिस्स कर्व की एक्सपरिमेंट पड़ेंगे तो उसमें जो हम़हा एम होगे है to grow the characteristics curve of a जनरे डायोड and to determine its universe breakdown है आपनेटेस में हम जनरे डायोड कित लेंगे ठीवी तीडियोड वो जैनेर डायोट को रिवर्स बाइसिंग में लगाया जाता है जैनेर डायोट का नहीं एक टीच लिए है कि जैनेर डायोट वोल्टेज रेगुलेटर की तरह अबर करता है वोल्टेज रेगुलर के तरह बर्ग कैसे करता है तो इसके लिए हम इसका सर्कुट आइगाम देखते हैं आप इस राइगाम की दाव दीजिए यह जैने डाइट का सिंगल है यहां यह N-type स्वritis रिड़ करते है और ये पन गर्मोड है इस यह N-type टर्मिनल को बेटरी के पॉसितने के करेंट किया और पन गर्मो 사 से कनेट किया तो यह। धारोड हमने डिवर स्पाइसियमर में कनेट किया This diagram is connected in reverse splice Reverse splicing में यहां पर आप देखे हैं यह रेवल्ड वोल्टेज आती है लेकिन जैनल ग्राइक यहां पर आउट्पूट जो भी आप यहां से रोड करनेट किया है यहां आउट्पूट के आपको प्योर वोल्टेज या हम कह सकते हैं आउट्पूट को प्रोवाइड करेगा यह वर्ड कैसे कर पाता है तो इसके लिए हम जैनल पर आप में जो वी टाइप और अटाइप डूपी करते हैं उसकी कंसेंट्रेशन हम हाई कंसेंट्रेशन के कारण हम जब इसमें रिवर्स पाइसिंग से कनेट करते हैं तो रिवर्स पाइसिंग की कारण बरियर पूटेंशल डरलब होता है और उस बरियर पूटेंशल की कारण करण रिवर्स पाइसिंग में फ्लोग नहीं करते हैं लेकिन हम जैसे हम रिवर्स पाइसिंग की वैल्यू और इंग्रीज करते हैं अगर हम reverse pricing value और increase करते हैं तो जो applied electric field है उसकी value increase होती है जिससे electric field के increase होने के current reverse pricing में electric field के increase होने के current डायोड में ionization की start होता है ionization का मतलब है कि atoms में से electron निकलना start कर देता है और electron के flow होने के current current की value increase होती है reverse pricing में ionization की current current की value increase होती है और current की value increase होने के current आप एक लेगर V2E-IR यहामारे पास एक relation होता है यहाँ पर E है V है terminal voltage E is EMF I is current आप देख रहे हैं एक peak voltage के बाद reverse voltage increase होता है और peak voltage के बाद उसको breakdown voltage के आगे electric field increase होता है electric field increase होने के current ionization increase होता है ionization के करण current increase होता है अगर यह current increase हुआ तो आदेखें अगर इस current की value है अगर इनक्रीज हो रहा है तो बीक की value क्या होगी current increase हो रही है तो voltage क्या होगा तो इसमें जब जब ज्रैंट अरड में reverse voltage इंप्रीज होता है तो इसमें current flow आजाता है और इस current के flow होने के कारण voltage की value constant रहती है तो main purpose of the general earth is that that it control the voltage and it regulate the voltage voltage controller और voltage regulator इसका main purpose है और यह special purpose राड़ आज़ो के case में आता है तो आपको मेरी साइस पीडिया है, इसमें इसकी चेक करते हैं, इसकी रिडिंग चेक करते हैं तो आप देखे रहे हैं, जैनर डायोड करेक्टरिसिक्स एपरेटस मैं इसको 0 और 0 पर सेट कर लेते हैं तो हम यह चेक कर रहे हैं कि यह पर हम वोल्टेज को ज्यादा एंक्रीस करेंगे तो हम रिवर्स वोल्टेज илे रहे हैं वो 15 और हम कर्ण्ठ की वैल्यू इसमें बहुत कम होती है रिवर्स वाइशिंग में कर्एं के वल्रिंट की वैल्यू माईक्रियम्पिर में होती है तो इसमें highest range 3mA है तो मैंने इसको 3mA वाले connection में इसको own कर दिया आप देखेंगे कि यह आपको इधर एक symbol दिख रहा है generator का generator का P type को मैंने P type को आप इधर देखिए यह P type है इसको मैंने negative से connect किया है इस इस negative यह जो black symbol होता है वो negative को show करता है और मैंने इसका जो P type है positive वो मैंने connect किया है sorry यह N type है N type को मैंने connect किया है battery के positive से और P type को मैंने connect किया है battery के negative से P type को battery के negative से N type को battery के positive से so this connection is reverse bias this connection is reverse bias okay अब मैं जैसे जैसे voltage करूंगा आप देखिए सबसे पहले मैं इसको पांच डिविजन आगे लेके जाता हूं तो वोल्ट मेटर में वोल्टेज 5 डिविजन आगे आती है लेकिन आप अभी देख रहे हैं करेंट की वेल्यू कितनी है जीरो वोल्टेज 5 डिविजन आगे इसका मतलब आप यहां पर देखिए लीश काउंट इसका है तो यह हुआ 1.25 तो सबसे पहल वोल्ट मेटर को यूज कर रहे हैं तो इसके लिए आप लीश काउंट देखिए तो लीश काउंट होता है टोटल टोटल रेंज अपन में नंबर और डिविजन तो टोटल रेंज हमें यहां पर मिल रही है 15 देखिए इधर थोड़ा फोकस किजिए इधर टोटल रेंज इससे में आप रेंज देख रहे हैं इसकी 0.25 वोल्ट तो हमारे पास रेंज और लीश काउंट ऑफोट मेटर है 0.25 वोल्ट और आप इधर देखिए मिल इंपीर के अंदर मिली एंपियर में हम ले रहे हैं 3 मिली एंपियर और इसमें आप देखिए इसमें टोटल नमबर आप डिविजन है 60 तो 3 अपॉन में 60 तो यह आ रहा है हमारे पास 0.05 मिली एंपियर तो हमारे पास लीश काउंट है 0.05 मिली एंपियर अ मिली एंपियर के लिए मिली एंपियर तो आप सबसे पहले दिखिए वोल्ट मिली एंपियर में वोल्टेज है इदर है 5 डिविजन 5 को मैं मल्टिप्लाइ करूँगा 0.25 से अब इदर दिखिए 5 5 डिविजन मल्टिप्लाइ 0.25 तो हमारे पास या आएगा 1.25 अ मिटर में रेंग 0 है अब मैं इसकी वेल्यू को और इंग्रीज करता हूँ 5 डिविजन 5 डिविजन और इंग्रीज करने पर पर ये वेल्यू आती है 2.5 अभी भी मिली एंपियर में वेल्यू मुझे 0 मिली 5 डिविजन और इंग्रीज करने पर इसका मतलब अभी ये रिवर्स बासिंग में चल रहा है और रिवर्स बासिंग में आपको मैंने आपको अपने डिसकस किया दा थिवरी में कि आख में इंडर में री इडिंग जिरू आती है आद एक और इंग्रीज करने पर ये आता है 5 वोल्ट और अभी भी इसमें 0 वोल्टेज ही हमें मिल रही है अभाँ पान्स डीडि उट विज्ट और इंग्रीज करने पर भी अब voltage हमारे पास है 6.25 और आप देखें अभी भी current milliampire में 0 हमें मिल रही है अब मैं voltage increase कर रहा हूँ 5 division और आप देखें इतर कितना है 7.5 अभी भी हमें current 0 milliampire में मिल रही है अब मैंने 5 division और increase किया तो current यहां पर मिला voltage है 8.75 हम यहां पर देख रहे है current की reading current में कुछ reading आई है और यह division हमें मिल रहे है 1 2 yes 1 2 तो 2 division में reading आई है और यहां पर इसका least count है 0.05 2 multiply 0.05 we get 0.10 this is in milliampire okay now 5 division voltage को और increase करेंगे तो हमारे पास यहां पर मिलेगी voltage 10 volt और current current पर देखेंगे एक 14 division 14 division multiply 0.05 तो यह हमें जो value है 0.70 0.70 now 5 division और increase करने पर the value is 11.25 और मिली एमिटर ने आप देखेंगे 10 20 25 26 27 और 1 multiply 0.05 तो यह हमें मिल रही है 1.35 और 1.35 ओके एक value और हमें कीज करते हैं तो यह value हमें मिली 12.5 और इसमें यह value आई हमारे पास division number of division is 10 20 30 40 45 49 multiply 0.05 equals to 2.45 तो यह आप देखें कि इस voltage पर 7.5 voltage तक आप देखेंगे आप में रीडिंग 0 है लेकिन इस 8.75 7.5 से जब यह मैंने 1.75 से voltage increase किया तो 1.75 पर आप देखें current एक दम से sudden increase हुई तो इसका मतलब this is our breakdown voltage अब आप इसके लिए हमें graph load करना है इस तो हम इसके य एक्सिस में लेंगे current और current की value है milli ampere में यह है और x-axis में हम लेंगे voltage which is in volt तो इसके हम 1.25 तो एक स्केल ले रहे हैं x-scale में हम लेंगे voltage वोल्टेज 1.25 वन सेंटीमेटर इक्वल्स टू वन सेंटीमेटर का एक बॉक्स हम ले रहे हैं milli ampere के लिए ले रहे हैं तो आप देखिए सबसर्ब पहले यहां पर voltage है 1.25 पे current 0 है voltage increase हुई 2.5 current 0 voltage increase हुई 3.5 current 0 5 पे current 0 6.25 current 0 7.25 current 0 8.75 voltage पर आप देखिएंगे की current की value यहां है 0.10 this is 0.20 0.40 0.60 okay 2 cm equals to 0.20 0.80 1.0 1.2 1.4 1.6 1.8 2 and this graph goes on increasing तो हम देख रहे हैं कि हमारा जो value है 2.8.75 पे हमारे value जो आ रहे है हो है 0.10 तो यह point यहां लगेगा next है 10 10 पे हम देख रहे हैं हमारे value है 0.70 0.70 0.70 0.70 just say 0.70 11.25 पर 10 पर 0.70 आप देखेंगे value है 1.35 this is 1.4 1.3 this is 1.35 at 11.25 next आप देखेंगे 12.5 पर value और increase हो रही है आप देखेंगे पहले current की value 0 है और उसके बाद आप देखेंगे sudden there is sudden increase in current this is our breakdown voltage आप देख सकते हैं इधर 8.7 में से पहले एक point मिल रहा है इस पर rise हुई है वो current यह तो देखेंगे 8.7 पर इस voltage पर हमारे current increase हुई है तो यह 8.75 है okay this yes तो यहां पर breakdown voltage हम लेंगे 8.75 this is breakdown voltage यह कई जगे इस graph को हम third axis पर भी बनाते हैं इस तरह से यह हमारे पास है first second और third इस तरह नेगिडिव एक्सेस में लिया जाता है और current तो आपके देखेंगे इसको किस तरह से आप देख सकते हैं reverse pricing में voltage आप देखेंगे reverse pricing में तरह से मैंने voltage increase की current increase हुआ और एक voltage पर current maximum increase हुआ तो यह voltage होगी breakdown voltage इस तरह से बुक्समाने जाता